मैं हूँ आपिदुसाइन शेक आपका खेर मगदा मैं फॉर टीवी नियूज करनाटक एक्सप्रेस में आज राज्ज में करोना वाइरस के 18 मामले कुल पीडितों की तायदा पहुंची 445 आज बैंगलूरों में दस बिजापूर धारवाड और मंडिया में दोदो और दक्षिन कंणर और गुलबरगा में एक-एक मामले पॉजिट्व आये हैं अब राज्ज में कुल मामलों की तायदा 445 को पहुंची है पिछले चार दिनों से बैंगलूरों में पॉजिट्व मामलों में कोई खास बड़ोतरी नहीं हुई थी आज दस मामले पॉजिट्व आने से फिर चिंता बढ़ गई है लोकडॉन में रियायत सरकार का बड़ा फैसला राज्ज में क्रोना वाइरस के कहर को देखते हुए लोकडॉन जारी है मगर फिर भी वाइरस पीडित परदेशों को छोड़ कर ग्रीन जोन कहलाने वाइरस मुक्त परदेशों में ये रियायत कल राज से ही सरकार ने लागू की है क्रिशी बागबानी मचली का शिकार इमारतों के काम किराना वगरा की दुकानों को खोलने की अनुमती दी गई है ज सरकारी ऑफिसेस में सिर्फ 33 फीसद लोग काम करेंगे इन्हें पास दिका कर ऑफिस जाना होगा इलेक्ट्रिकल प्लंबिंग वगेरा कामों के लिए भी छूट दी गई है सिर्फ दो लोगों को जरूरी मोक्य पर प्रावेट वहानों में आने जाने की अनुमती दी गई है शराब पर में तीन तक पाबंदी जारी रहेगी बाकी सब वैसे ही रहेगा यानि विमान रेल और बस संचार अभी शुरू नहीं किया गया है पांसो के नोट देखकर डर गई जनता या इमानदार बन गए लोग पहले किसी को पांच रुपिये भी गुम हो जाते तो वापिस मिलना मोहाल था मगर अब पांसो के नोटों को भी देखकर जनता धूर से जा रही है यह सब करोना का कमाल है पिछले दिनों अफवा उटी थी के वाइरस पीडित लोग नोट को अपना स्वाब लगा कर रास्ते पर फेक रहे हैं ताके रुपिये लेने वालों को भी वाइरस का असर हो जाता अब ऐसी ही घटना मंडिया जिल्ले के पांडवपूर में कल घटी है यहां के गानगेर इलाके में पांसो के छे नोट पाए गए तो लोग डर कर धूर से ही देखते रहे फिर पॉलिस को जानकारी दी गई तो पॉलिस ने इन नोटों पर सैनिटाइजर स्प्रे करके हातों में ग्लोस पहन कर इसको कबजे में किया और कहा कि अगर इसका कोई दावेदार है तो पॉलिस थाने आकर रुपिया ले जाए लॉकडाँन में सांप बेचने की कोशिश दो आरुपी पॉलिस की गिरफ्त में जरूरी कामों के लिए पास का गयर फायदा उटाते वे दो वेक्टियों ने दो मुवाला सांप बेचने की कोशिश की इने सीषि भी पॉलिस ने गिरफ्तार कर लिया है बताया जा रहा है के बैंगलूरू मूल के रिजवान और अजहर खान जरूरी पास लेकर बाहर निकलेते पास दिकाने के बाद भी पॉलिस ने इनकी बैग की तलाशी ली तो बैग में सांप बरामद हुआ है इन दोनों आरोपियों को सी सी पी पॉलिस ने गिरफतार कर लिया बैंगलूरू के होंग संद्रा इलाका सील डॉन पिछले चार दिनों से बैंगलूरू में करोना वाइरस के जियादा मामले सामने नहीं आये जिसके कारण BBMP और दूसरे प्रशासनिक अधिकारी चैन की सांस ले रहे थे मगर आज अचानक नो लोगों की जाँच रिपोर्ट पॉजिटिव आने के बाद फिर आतंक बड़ा है कहा जा रहा है के बैंगलूरू हंग संद्रा सलम इलाका और विद्या जोती नगर में बांधकाम इमारत के काम के लिए करीब 50 से भी जियादा कार्मिक बिहार से आये थे इन्हीं में 56 साला एक कार्मिक पेशन्ट नंबर 419 के संपर्क में आये नौ लोगों की जांच रिपोर्ट पॉजिट्व आई है इन लोगों के ट्रावेल हिस्ट्री को देखते हुए इस इलाके के करीब 180 लोगों को कॉरेंटाइन किया गया है और विद्या जोती नगर को बीबीम पी अदिकारियों ने पूरी तरह खाली करवाया है इस बिहारी कार्मी के ट्रावेल हिस्ट्री को देखते हुए यह सब किया जा रहा है पता नहीं इसलम इलाके में और कितने व्यक्तियों की जांच रिपोर्ट पॉजिट्व आएगी पहले पॉलिस को गाली फिर माफी देवस्तान के पास बैटे इवकों को उटाने के लिए जब पॉलिस कांस्टेबल ने लाटी का सहारा लिया तो एक इवक के सर पर लाटी ने निशान छोड़ा तो इवकों ने पॉलिस कांस्टेबल के साथ गाली गलोज किया ये घटना आजबीदर जिला आवरात तालुका के यांगुंडी गिराम में घटी है मामला और आगे बढ़ता के इतने में वहां पहुंचे डिवाइस्पी डॉक्टर देवराज और पियसाई जगदिश नायक ने चिंतकी पोलिस थाने के कांस्टेबल गुरू लिंग को बच घटना घटी है दूद लाने निकले एक आटोच चालक ने जब देखा कि कच्रे में एक बच्चा गिरा है और पांच कुटे उस पर हमला कर रहे हैं तो इसने खून से लटपत बच्चे को उटा कर कैसी अस्पताल में भरती करवाया और यश्वंद्पूर पोलिस्ताने में इसकी जानकारी दी सीसी टीवी पोटेज में देखा गया तो साफ नजर आया है कि एक महला ने इस बच्चे को कच्रे के हवाले किया था इस महला की जान जारी है बच्चे की जान बचाने वाले आटोच चालक की हर जगा प्रशम सा की जा रही है रास्ते में गिरा सिक्का उटाने पर कॉरंटाइन मैसूर शहर के बोटी बाजार इलाके में सैकल सवार से सिक्का गिर गया इस सिक्के को एक वेक्ति ने उटा लिया अब इसी गलती की सजा इसको मिली है इस घटना की जानकारी देते वे आरोग यदिकारी डॉक्टर नागराज ने बताया कि इस इलाके के लोगों की शिकायत पर जांच की गई सिक्का उटाने वाले को 14 दिनों तक घर में ही कारंटाइन किया गया है इस इलाके को पूरी तरह से सैनिटाइजेशन किया गया है बताया आरोग यदिकारी ने हुबली में नो मास्क नो पैट्रोल अभियान की शुरुआत क्रोना वाइरस के कहर से बचने के लिए मास्क पहनना जरूरी है इसी के चलते सरकार के अधिकारी और वाइलेंटर जनता में जागरता पैदा करने का काम कर रहे हैं अब हुबली में नो मास्क नो फियोल यानी पैट्रोल अब मास्क के बिना नहीं मिलेगा हर पैट्रोल बैंक में ऐसा लिकर बोर्ड लगाया गया है मास्क ना पहिन कर आने वाले ग्रहकों को पैट्रोल नहीं दिया जा रहा पिछले दिनों यहां नो हेलमेट नो पैट्रोल अभियान भी काफी कामियाब हुआ था बाइक सवार की गलती गुड्स वहान पल्टी लॉक्डाउन के चलते वहानों के ना चलने से रास्ते खामुश थे मगर जैसे ही लॉक्डाउन में रियायत की गई तो रास्ते चलने लगे आज बेंगलूरू में ऐसा ही एक नजारा देखने को मिला ओवर्टेक कर रहे बाइक सवार को बचाते बचाते गुड्स वहान पल्टी होने की घटना बेंगलूरू के इलेक्ट्रोनिक सिटी में घटी है खैर है कि इस हादसे में गुड्स वहान को छोड़ कर किसी और को कुछ नहीं हुआ इंटरनेशनल कुस्ती खिलाडी की सादगी भरी शादी क्रोना वाइरस के कारण लोगडाउन को देखते हुए नेशनल और इंटरनेशनल कुस्ती चैंपियन धारवाड के रफीक होली ने आज चित्रदुर्ग में हीना कौसर के साथ शादी की इस शादी में सिर्फ दस लोग शामिल रहे लोगडाउन के बाद हालात को देखते हुए बड़े पैमाने पर जश्न मनानी की बात कही रफीक ने हज के लिए बचाए गए रुपियों से गरीबों की मदद दक्षिन कन्नड जिल्ला बंतवाल के बीसी रोड निवासी अब्दुलरह्मान कूली का काम करते हैं इनकी पतनी घर में बीडियां बनाती है कहीं सालों से इन दोनों ने मक्का के मुकदस सफर जाकर हज करने की तमन्ना की थी मगर क्रोना वाइरस से तकलीप उटा रहे लोगों को जब देखा तो इनका इरादा बदल गया इनी रुपियों से ये अनाज खरीद कर गरीबों में बाट रहे हैं इसकी जानकारी इनके बेटे इलियास ने सोशल मीडिया पर दी है ये भले ही मक्का ना गए हो मगर गरीबों की मदद इसके जजबे को देखते हुए इनका हज शायद अल्ला ने कुबूल किया होगा भीड भरे इलाके में कॉरंटाइन केंदर इस्तानिया निवासियों का आकरोश गदग जिल्ला मुंदरगी तालुका के भीड भरे इलाके में स्तित्य स्टी स्टूडेंट्स हॉस्टेल को कॉरंटाइन केंदर बनाने की तैयारी कर रहे हैं इसी को देखते वे यहां के निवासि कह रहे हैं कि यहां इस केंदर को हम बनने नहीं देंगे शेहर के बीचों बीच वाइरस शंकीतों को लाकर रखना ठीक नहीं है शेहर के बाहर बहुत सी जगा है वहां कॉरंटाइन केंदर खोलें कह रही है इस्तानिया निवासि और खबरों के लिए देखते रहे हैं